प्रभू का धन्यवाद हो कि फिर से एक बार प्रभू ने हमें एक और मौका दिया कि हम प्रभू के चरोने में जाकर प्रभू का वच्चन को पढ़े और उसके पर हम मनन करें आज हम बाइबल अध्यान के लिए पढ़ेंगे पहला थिसलिनके की किताब पत्री उसका तिसरा अध्याई और उसकी छे आयत से तेरा आयत तक पढ़ेंगे वहां पर लिखा हुआ है से आज से हम पढ़ते हैं पर अभी तीमूठियस ने जो तुमारे पास से हमारे यहां आया है तुम्हारे विश्वास और प्रैम का सुसमाचार सुनाया और इस बात को भी सुनाया कि तुम सदा प्रैम के साथ हमें स्मराण करते हो और हमारे देखने की लालसा रखते हो जैसा हम भी तुम्हें है देखने की इसलिए हे भाइयोζ हमने अपने सारे दूख अरकलेस में तुमारी विस्वास से तुमारी विश्वा से smell में सांती पाई क्योंकि अब अदि तुम प्रभू में स्थिर रहो तो हम जीवित है और जैसा आनन्द हमे तुमारे कान अपने प्रमीर्सर के सामने है उसके बदले तुमारी विश्वाइ में हम किसी रिते से परमिश्वर का धन्यवाद करें हम राद दिन बहुत ही प्रातना करते रहतें कि तुमारा मुँ देखें और तुमारी विश्वास की घटी पूरी करें अब हमारा परमिश्वर पिता आप ही और हमारा प्रभु इस्वर तुमारे यहां आने में हमारी अगवाई करे और प्रभु इस्वर ऐसा करे कि जैसा हम तुमसे प्रेम रखते हैं इसा ही तुमारे प्रेम भी आपस में और सब मनुश के साथ बढ़े और उन्यति करता जाए ताकि वह तुमारे मनों को ऐसा स्तिर करें कि जब हमारा प्रभु इसु अपने सब पवित्र लोग साथ आए तो वो हमारे परिमिश्वर और पिता के सामने पवित्रता में निर्दो स्थेहरें प्रभु इस वच्चन के द्वारा हमें आसिशित पर आज हम बाइबल यद्धिन के लिए जो हमने तो टॉपिक को चुना है वो है प्रभु में स्थीर रहना है प्रभु में स्थीर रहना है देखिए जब हम प्रभु के स्विकार करते हैं उसको उत्भार करता ग्रहन कर लेते हैं हम प्रभू में आ जाते हैं प्रभू का वच्चन हमें कहता है परमीश्रा ने हम अंदकार के वस से छोड़ा कर उसके राज्य में उसके जोती में आने के लिए हमी निमंतन किया उसका सहबागी हम उको बना लिया जब हम इस्वास करके प्रभू के पास आते हैं हम जोती में आ जाते हैं प्रभू का वच्चन हमें कहता है प्रभू में हमें स्थीर रहना है जैसे हम अंदकार से या हमेरे पुराना जीवन छोड़कर हम प्रभू में पास आ जाते हैं जिन्दा खुदा के पास आ जाते हैं तो हमें प्रभु में स्थिर रहना है यहां पी हम स्थिर रहने की बाद जब कहते हैं तो उसका मतलब यह होता है प्रभु में बढ़ते जाना है प्रभु के वच्छन में बढ़ते जाना है प्रातना में जीवन में हमें आगे बढ़ते जब हम हमारे जीवन में हम देखते हैं कहीं लोग प्रभु में आते हैं प्रभु के सिवकार कर लेते हैं लेकर अपना जीवन में स्थीरता नहीं होते हैं जब स्थीरता नहीं है और प्रभु में हम ढंक से नहीं स्थीर रहते हैं तो हमारे जीवन में हम पीछे मुड़ने का अनुभव को प्राप्त करते हैं मतलब हम प्रभु में आसिरवादित जीवन नहीं जी सकते हैं प्रभु में जो जीवन प्रभु ने हमें जीवन दिया इस जीवन को हम उसका लाफ हम हमारे जीवन में ले नहीं पाते हैं लेकिन जब हम प्रभु में स्थिर रहते हैं उसमें आगे बढ़ते जाते हैं प्रभु हमारे जीवन में अद्भुतृति से कार्या करता है और हम प्रभु के लिए और दुसरे लोगों के लिए आसिस का कारण बनते हैं जब प्रभु में हम स्थिर रहते हैं उसमें बढ़वान बनते जाते हैं तो हमारे जीवन आसिसित रहता है और दुसरे के लिए भी हम आस्सित बन जाते हैं ऐसे ही प्रभू का कारया आगे बढ़ता है पाउलूस एक बार कलीशा को सताने वाला था एक बार प्रभू के लिए प्रभू के विरोध में काम करने वाला लेकिन जब उसने प्रभू को पहचान लिया प्रभू की बुलाहाट आए गई उसने प्रभू को स्विकार के लिए एक स्थिर्था का जीवन उसके जीवन में आया और ये बहुत बड़ी गवाई बनकर हमारे लिए बहुत से लोगों के लिए आसिस का करण बना प्रभु में स्थीर बन कर देखिए हमारे जीवन में जम प्रभु में रहते हैं जैसे संसार के लोगों को रहता है वैसे हमारे जीवन में भी परिशानी दूख सब कुछ आश रखता है लेकिन प्रभु हमें जब हम प्रभु में स्थीर रहते हैं प्रबु हमें वचन देता है कि मेति मेरे साथ देखिए प्रबु का वचन कहता है कि संसार में आपको कलेस है संसार में आपको दुख है, मुसीबत हैं लेकिन आप हिम्मत भांदो, आप स्थीर रहो क्योंकि संसार को मैंने जीता है देखिए हम प्रभु में रहते हैं तो हम प्रभु के सहबाय कीता में रहते हैं और प्रमिश्वर हमारे साथ रहता है हमारे जीवन आगे बढ़ने के लिए हमारे जीवन को आसिसित करने के लिए और हमारे द्वारा और बहुत सारे काम परिमिश्वर हमारे जीवन के द्वारा कहते है जब हम प्रभु में रहते हैं स्थीर बन कर रहते हैं प्रभु के लिए कार्य करते हैं प्रभु हमारे जीवन को आसिस तो करता है लेकिन और हमारे जीवन के दारा और बहुत के लोगों को भी आसिस का करान हमको बनाता है और बहुत ही लोगों के लिए हम एक गवाही रूप बन जाते हैं परिमिश्वर के लिए हम गवाही रूप बन जाते हैं और इस अंसार में प्रभू ने हमें इसलिए चुना है कि हम इस अंसार के में रहे कर प्रभू के लिए गवाही बने जब हम स्थीरता में चलते हैं प्रभू में बढ़ते रहते हैं प्रभू में जब हम बने रहते हैं हमारे जीवन इस दुनिया के लोगों के लिए एक आसिस का करान बन सकता है आज प्रभू का वचन हमें कहता प्रभु में स्थीर हो, प्रभु में बढ़वान बनके जाना, प्रभु में आगे बढ़ते जाना, प्रात्ना में जीवन में, प्रभु किस्तूतिवाद, धन्यवाद में, प्रभु के लिए जो श्रिवा कायम करते हैं, उसके में आगे बढ़ते जाना है, प्रभु में बने हमने प्रभु के नहीं चुना लेकिन प्रमिश्वर ने हमें बूलाया, प्रमिश्वर ने हम इस दुन लिया और प्रभु का बेटा बेटी हमको बना लिया है, और जब हम प्रभू में आ जाते हैं जोती में आ जाते हैं परमिश्वर हमारे जीवन के द्वारा जोती को प्रगट करता है इस दुनिया के लिए और हमारे द्वारा परमीश्वर अद्भूत कारिय करता है हमारे जीवन के द्वारा बहुत फिर लोग आसिस का कारण बनते है देखे हमें परमीश्वर ने इस दुनिया में चुना है इसलिए कि हम एक जोती के समान चमके एक प्रभू में बनकर हम दुसक्रे के लिए गवाहे का कारण बने है हम दुसरे के लिए इस दुनिया जो एक मुर्ती की और जा रहे है दुनिया जो है एक नास की और जा रहे है दुनिया एक ऐसी परिस्तिसे से गुजर रहे है लेकिन परमिश्वर ने हमें अपनी जोती में बुला कर अपने जीवन में बुला कर जनंत जीवन हमें परमिश्वर ने दिया है इस जीवन में रहकर हम जो लोग अंधकार में हैं जो लोग इस जीवन से दूर है जो लोग नास में जा रहा हैं जो लोग जिसको पता ही नहीं हम कहा जा रहे है ऐसा जीवन जीने वाले लोगों के लिए परमीशर हमें हमारे द्वारा कारिय करना चाहता है इसलिए परमीशर ने हमें चुन लिया है और हम जो जब हमको परमीशर ने चुन लिया है हम प्रभु में स्थीर रहे प्रभु में बढ़वान बने प्रभु में आगे बढ़े और आगे चलते जाएं तो प्रभु आज इस वच्छन के उदारा हमें संदेश देता है प्रभु में हम स्थीर रहें बढ़वान बनकर प्रेम में आगे बढ़ते जाएं और बहुत सारे लोगों के लिए आशिस का करान बने प्रभी स्वच्छन के दर आप सब को आशिशित करें आमेन